गौतम गंभीर की तीन गंभीर गलतियों ने भारती टीम को मुकाबला हराया सिलंका ने भारती टीम को खून के आसुरू लाए जियां इस गौतम गंभीर वाली भारती टीम को सिलंकन टीम में खून के आसुरू ला दिया एक अस संतुलिद, एक अनुभव हीन, एक कमजोर सिलंकन टीम के आगे गौतम गंभीर वाली भारती टीम घुटने टेक्टेव नजर आई भारती टीम जिस मनसूबे और जिस मकसद से सिलंका दोरे पर आई थी उन मनसूबों और उन मकसदों पर पानी फिर चुका है गौतम गंभीर जो इस सिरंकला को यादगार बनाना चाहते थे उनके लिए इस सिरंकला सर्मनाक और सर्मसार गुजर रही है बात करें अगर हम ODI सिरंकला की तो T20 सिरंकला के बिलकुल ही बिपरीत प्रतरशन आ रहा है भारती खिलाडियों का सबसे मज़ेदार बात और सबसे दिल्चस्प बात की इस ODI सिरंकला में बहुत मजबूत स्क्वाइट के साथ भारती तीम तो रही थी यहाँ पर रोहित मौजूद थे यहाँ पर विराट मौजूद थे राहुल स्रेय सयर की वापसी हो रही थी उसके बावजूद अगर आपके बलेबाज सिलंकन गेदबाजों का अगर गुटने टेकते हैं अगर हतियार डालते हुए नजर आते हैं मतलब मन्थन करने वाली बात है मतलब गंभीर की टैक्टिक्स में भारी भरकम कमी है मतलब गंभीर की आने वज़े से ड्रेसिंग रूम का महल थोड़ा सा उतल फुतल हुआ है और अगर हम बात करें अपनी इस रिपोर्ट की तो आपको तीन कारण बताने वाले हैं गंभीर की तीन गंभीर गलतियां बताने वाले हैं जिसके करण भारती टीम को हार का मुझ देखना पड़ रहा है एक कमजोर सिलंकन टीम के खिलाब भारती टीम को मुकाबला हारना पड़ रहा है एक असंतुलित सिलंकन टीम के खिलाब भारती टीम के बल्लेबाज हतिहार डालते हुए नजर आ रहा है आखिरकार वो कौन सी टीम गंभीर गलतिया है आखिरकार जिस गंभीर को लेकर सभी भारत वर्ष के क्रिकेट प्रसंसक गंभीर थे अब और भी गंभीर और सजग हो गए हैं क्योंकि बातें और ड्रेसिंग रूम का जो महाल है अब खुल कर सामने आ रहा है गंभीर की रणनीतियां विश्व पटल पर सामने आ रही हैं और वो किस तरीके से बैक फैर होती भी दिख रही हैं वो भी सब के सामने आता हुआ की तो बैटिंग और से छेट चार यहां पर केल राहूल अगर आपने देखा होगा ओडियाई वर्ल्ड कप दो जार्टेज तो नंबर पांच पर ही बलेबाजी करते थे वहां लेट राइट कंबिनेशन बनाने का फिराक में नहीं थी भारती टीम कोई सोच में नहीं थी व लेकिन केल राहूल और स्रिया सायर जो मझे हुए बलेबाज हैं जो स्पिन के बहतर बलेबाज हैं उनके बैटिंग पोजीशन के साथ छेड़ चार नहीं होती थी लेकिन जब से गंबीर आया है तब से स्रिया सायर और केल राहूल के भी बलेबाजी पोजीशन के साथ फेल हुए हैं क्यों फेल हुए है क्योंकि उनके बल्लेबाजी पोजीशन के साथ छेड़ चाड़ हुई है इन इस्टेबिल्टी आई है और यहीं पर भारती टीम को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है दूसरी बड़ी गल्ती कि रोही सर्मा इतना बेहतरी शुरुआत दे दूसरे मुकाबले में भी हुआ कि ओभर कॉंफिडेंस का सिकार हुए भारती बल्लेबाज जिस चीज के लिए गौतम गंबीर को ड्रेसिंग भूम में बैठाया गया है कि आपको ओभर कॉंफिडेंस नहीं होने दे नाय खिलाडियों को आपको यह रूथलेस क्रिकेट वा यहाँ पर अब और एक्सपरिमेंट हुआ दूसरे मुकाबले में यह एक्सपरिमेंट इसले किया गया कि हम कुछ आउट आप दो बॉक्स करना चाहते हैं हम कुछ ऐसा चीज आउट आप दो स्लेवस देना चाहते हैं पोजिशन टीम को कि वो तयार ना हो और रोही सर्मा को यहां पर गेदवाजी कराया गया, जो बना-बनाया मुमेंटम था, जहां विकेट लगातार गिर चुके थे उसके बाद, एक सासदारी, जैसे कि पिछले मुकाबले में एक सासदारी आई, सिलंकन पर लिबाजो दारा, लोर मिडिल ओर पर लिबाजो दारा, उसी तरीके से य तो ही सर्मा को गेदबादी कराने की चक्कर में थोड़ा सा एक्सपरिमेंट करने के चक्कर में वो जो अश्चे सिलंकन टीम 220-210 तक रोकी जा सकती थी उसको हमने 240 तक पहुचा है तो यह बेवजा कि जो एक्सपरिमेंट हो रहे हैं यह जो अफला तून एक्सपरिमेंट हो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करें और प्रिकेट से जोड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें